किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल D farming में। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम सोयाबीन की सबसे उन्नत किस्में जे एस बीस चौंतीस और जे एस पचानवे साठ में अंतर को लेकर बात करेंगे। यानी कि सोयाबीन की ये दोनों उन्नत वैरायटियों में कौन सी वैरायटी बेस्ट मानी गई है और इन दोनों वैरायटियों की क्या-क्या विशेषताएं हैं। इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल के साथ में पूरी पूरी जानकारी देने वाला हूं, कौन सी वैरायटी की पैदावार कितनी है, क्या-क्या विशेषताएं हैं और आपको इन दोनों वैरायटियों में कौन सी वैरायटी लगाना चाहिए। यह वीडियो लंबी हो सकती है, लेकिन आपको वीडियो को पूरा देखना है ताकि आपको पूरी जानकारी समझ में आ सके। किसान हित में वीडियो को लाइक अपने किसान दोस्तों के पास शेयर करें। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए, नीचे दिए हुए लाल अक्षरों में सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर पास में जो घंटी है उसे ज़रूर दबा लें। किसान भाइयों, जे एस बीस चौंतीस और जे एस पचानवे साठ दोनों ही सोयाबीन की उन्नत वैरायटियों में मानी जाती हैं। बात करते हैं इन दोनों में कुछ अंतर की, तो कुछ अंतर हैं जो इन दोनों को एक दूसरे से बेस्ट बनाती हैं। सबसे पहले बात करते हैं अंकुरण क्षमता। किसान भाइयों, जे एस पचानवे साठ की अंकुरण क्षमता लगभग बानवे से लेकर पचानवे प्रतिशत तक होती है। वहीं इसके मुकाबले जे एस बीस चौंतीस की अंकुरण क्षमता लगभग पचानवे से लेकर सत्तानवे प्रतिशत तक होती है। यानी कि पचानवे साठ से जे एस बीस चौंतीस की अंकुरण क्षमता ज़्यादा होती है। इसके अलावा प्रति एकड़ बीज दर की बात करते हैं तो जे एस पचानवे साठ की बुआई करते समय आपको 40 किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से बीज दर रखना होती है। वहीं जे एस बीस चौंतीस की अगर आप बुआई करते हैं तो प्रति एकड़ की दर से आप 35 से 38 किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से बीज दर रख सकते हैं। बात करते हैं जे एस पचानवे साठ की, तो किसान भाइयों जे एस पचानवे साठ में इल्लियों का अटैक ज़्यादा होता है, यानी कि इसमें इल्लियाँ थोड़ी ज़्यादा लगती हैं, तो आपका इल्लियों का स्प्रे आपको इस वैरायटी में करना पड़ता है। वहीं जे एस बीस चौंतीस की बात करें तो जे एस पचानवे साठ के मुकाबले जे एस बीस चौंतीस में इल्लियों का अटैक थोड़ा कम होता है, यानी कि आप एक आधा स्प्रे करते हैं तो भी आप इल्लियों पर पूरी तरह से नियंत्रण कर सकते हैं। जे एस पचानवे साठ में थोड़ा फुटाव कम होता है, वहीं जे एस बीस चौंतीस में काफ़ी ज़्यादा फुटान देखने को मिलती है। जे एस पचानवे साठ के फूल हल्के पीले रंग के होते हैं, वहीं जे एस बीस चौंतीस के फूल एकदम से सफ़ेद होते हैं। किसान भाइयों, बात करते हैं अवधि की, तो जे एस पचानवे साठ लगभग अस्सी से पिचासी दिन में पककर तैयार होने वाली वैरायटी है। यह सोयाबीन की अर्ली वैरायटी मानी जाती है। यही बात करें जे एस बीस चौंतीस की, तो जे एस बीस चौंतीस लगभग पिचासी से नब्बे दिन में पककर तैयार हो जाती है। दोनों ही सोयाबीन की बेस्ट वैरायटियों में शामिल होती है।
किसान भाइयों, जे एस पिचानवे साठ की अगर आप हार्वेस्टिंग करते हैं तो समय पर हार्वेस्टिंग करना ज़रूरी होता है। इसमें सोयाबीन गिरने की समस्या देखी जाती है। वहीं जे एस बीस चौंतीस की बात करें तो उसमें यह समस्या नहीं आती है। पकने के बाद अगर दो से चार दिन मजदूर ना मिले तो भी आप आसानी से कटाई कर सकते हैं। बात करते हैं प्रति एकड़ उत्पादन की, तो जे एस पिचानवे साठ से आप लगभग ग्यारह से तेरह क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से उत्पादन ले सकते हैं। वहीं जे एस बीस चौंतीस की बात करें तो जे एस बीस चौंतीस से आप लगभग बारह से पंद्रह क्विंटल तक प्रति एकड़ की दर से उत्पादन ले सकते हैं। दोनों ही वैरायटियों का उत्पादन अधिक है, लेकिन जे एस पिचानवे साठ के मुकाबले जे एस बीस चौंतीस से थोड़ी पैदावार आप ज़्यादा ले सकते हैं। जे एस पिचानवे साठ का दाना पीले रंग का होता है, वहीं जे एस बीस चौंतीस का दाना हल्का सफ़ेद रंग का होता है। किसान भाइयों, ये तो हुई दोनों ही वैरायटियों की बात। अब बात करते हैं इन दोनों वैरायटियों में कौन सी वैरायटी बेस्ट है। वैसे तो किसान भाइयों दोनों ही वैरायटियाँ बेस्ट हैं, लेकिन जे एस पिचानवे साठ के मुकाबले जे एस बीस चौंतीस वैरायटी थोड़ी बेस्ट मानी गई है। बेस्ट क्यों मानी गई है? क्योंकि जे एस बीस चौंतीस की अंकुरण क्षमता पिचानवे साठ से ज़्यादा होती है। इसकी बुआई करने में बीज दर भी थोड़ी कम लगती है। इसके अलावा इसमें इल्ली का अटैक भी कम होता है, पौधे में ज़्यादा फुटान आती है और इसका उत्पादन भी ज़्यादा है। खास विशेषता है कि अगर हमें मजदूर कटाई के लिए ना मिले तो भी फसल गिरने या सोयाबीन गिरने की समस्या जे एस बीस चौंतीस में नहीं आती है। तो ये तीन से चार विशेषताएं हैं जो जे एस पचानवे साठ से जे एस बीस चौंतीस सोयाबीन को बेस्ट बनाती है। दोनों ही वैरायटी अपने अपने स्थान पर बेस्ट हैं। अगर आप सोयाबीन की बुआई करना चाहते हैं तो आप जे एस बीस चौंतीस सोयाबीन को लगाकर ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं। आप जे एस पिचानवे साठ को भी लगा सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक अपने किसान दोस्तों के पास शेयर करें। मिलते हैं ऐसी नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय किसान।